दोस्तों, अब आप हमें UNACADEMY पे भी फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आप UNACADEMY का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज के वीडियो आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, क्लिक करके फॉलो कर लीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे आपको यूपी टेट, सी टेट से रिलेटेड सारे कोर्सेज अवेलेबल कराए गए हैं, तो आप इन सभी को देख सकते हैं आसानी से। धन्यवाद। तो दोस्तों हाजिर हैं आप सामने लेके आज की बड़ी खबरें, यानी 14 सितंबर 2018 की जो भी लेटेस्ट न्यूज़ है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों पहली न्यूज़ ये है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की दोबारा जांची जा सकती है कॉपियां और अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की जांच समिति ने मांगे हैं परीक्षा और मूल्यांकन संबंधी जो भी रिकॉर्ड है उसको प्रस्तुत करने के लिए कहा है। और साथ ही इसमें जो शिक्षक भर्ती में जिला आवंटन को लेकर गड़बड़ियां जो है वो बरकरार है। और शिक्षक भर्ती परीक्षा मामले में हाईकोर्ट के आदेश पर उनतालीस कॉपियों का वितरण जो है आज किया जाएगा। साथ ही अड़सठ हज़ार पाँच शिक्षक भर्ती का संशोधित रिजल्ट देने की तैयारी चल रही है और किस प्रकार से दिया जाएगा इसके बारे में वीडियो में डिस्कस करेंगे। और शिक्षक भर्ती परीक्षा में खंगाले जा रहे हैं फेल अभ्यर्थियों की उत्तर पुस्तिकाएं। तो चलिए सारी न्यूज़ को हम जान लेते हैं। दोस्तों चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपसे कोई भी वीडियो कोई भी अपडेट मिस नहीं होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों यदि आप टेट, सी टेट और यूपी टेट और अगली शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमारी M.S. SSC NOTES की टीम ने आपके लिए व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया है, जिसके माध्यम से आपको आसानी से हमारे द्वारा दिए गए नोट्स प्राप्त हो सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में हमने आपको बताया है किस प्रकार से आप नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, पूरी प्रक्रिया डिस्कस की गई है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। बात करें पहली न्यूज़ की, दोस्तों शिक्षक भर्ती की दोबारा जांची जा सकती हैं कॉपियां, यानी शिक्षक भर्ती के लिए शासन की ओर से गठित कमेटी ने जांच में परीक्षार्थियों को भी शामिल कर लिया है। परीक्षार्थियों की मुख्य मांग कॉपियों का दोबारा मूल्यांकन है। समिति के सदस्यों ने भी अपनी अपनी प्रारंभिक जांच में कॉपियों के दोबारा मूल्यांकन के संकेत दिए थे। अगली यही इसी से संबंधित न्यूज़ है आपकी, शिक्षक भर्ती में जांच समिति ने मांगे हैं परीक्षा और मूल्यांकन के रिकॉर्ड, यानी अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापक में जांच कर रही शासन की तीन सदस्यीय टीम ने सचिव परीक्षा नियामक से परीक्षा से जुड़े कुछ दस्तावेज मांगे हैं। समिति की ओर से रिकॉर्ड मांगे जाने पर सचिव परीक्षा नियामक ने परीक्षा मूल्यांकन से जुड़े रिकॉर्ड शासन को भेज दिए हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं में मूल्यांकन में हुई गड़बड़ी से हंगामा के बाद प्रदेश सरकार से तीन सदस्यीय समिति का गठन किया गया, जिसके माध्यम से इसमें जो है पूरा छानबीन चल रही है, पूरे रिकॉर्ड मांगे जा रहे हैं, जो भी गड़बड़ियां होगी उसको सही किया जाएगा। और इसी में जो आपका है जिला आवंटन को लेकर जो गड़बड़ियां सामने आई थी, शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा में सफल हुए अधिकांश अभ्यर्थी नियुक्ति पाने में कामयाब रहे। परीक्षा की अनियमितताएं खंगाली जा रही हैं, जबकि नियुक्ति पाने वालों के जिला आवंटन में गड़बड़ी की ओर अफसरों का ध्यान ही नहीं है। दूसरी चयन सूची के कम मेरिट वालों को गृह जनपद मिलने के बाद से विवाद बढ़ा है, इससे हाईकोर्ट तक में चुनौती दी जा सकती है। सहायक अध्यापक भर्ती में दो चयन सूची बनाने से अभ्यर्थियों के जिला आवंटन की प्रक्रिया धड़ाम हो चुकी है या कह सकते हैं ध्वस्त हो चुकी है। पहली चयन सूची के छत्तीस चौंतीस हज़ार छः सौ साठ अभ्यर्थियों को अधिक गुणांक होने के बाद भी उन्हें पसंदीदा जनपद नहीं मिला, उनका जो जिला था वो प्राप्त नहीं हुआ। और इसमें जब दूसरी लिस्ट जारी की गई तो उसमें सभी को अधिकतर अभ्यर्थी अभ्यर्थियों को अपना गृह जनपद प्राप्त हुआ था। पहला या दूसरा ऑप्शन जो भी था उन्होंने डाला था, वही उन्हें जिला मिला था। इसको लेकर भी जो है गड़बड़ियाँ बहुत ही अधिक समस्या में आई थी, जिसका अभी जाँच चल रहा है। अगली न्यूज़ है आपकी अड़सठ हज़ार पाँच शिक्षक भर्ती मामले में हाईकोर्ट के आदेश पर उनतालीस कॉपियों का मूल्यांकन आज वितरण जो है आज किया जाएगा। हाईकोर्ट के आदेश पर उनतालीस याचियों को स्कैन कॉपी शुक्रवार को वितरित किया जाना है, उसकी भी तैयारी चल रही है। नए सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि कोर्ट के प्रकरणों को छोड़कर आगे से जिस अभ्यर्थी ने जिस तारीख को आवेदन किया है उसी को ध्यान में रखकर स्कैन कॉपियों का वितरण कराया जाएगा। सभी को जल्द से जल्द मुहैया कराने का प्रयास चल रहा है। इसी में आपका दोस्तों अड़सठ हज़ार में संशोधित रिजल्ट देने की तैयारी चल रही है ताकि 17 सितंबर को हाईकोर्ट रिपोर्ट में हाईकोर्ट में जो है इसका रिपोर्ट पेश किया जा सके। परीक्षा नियामक प्राधिकरण कार्यालय शिक्षक भर्ती का संशोधित रिजल्ट देने की दिशा में आगे बढ़ रहा है ताकि 17 सितंबर को सुनवाई में हाईकोर्ट के समक्ष पूरी रिपोर्ट रखी जा सके। इसके अलावा कोर्ट ने जिनको स्कैन कॉपी देने का निर्देश दिया है उनकी कॉपी भी विशेष रूप से देखी जा रही है ताकि गड़बड़ी के आरोप पर कोर्ट के वाजिब जवाब दिया जा सके। याची सौरभ की कॉपी नहीं मिल सकी है, इसमें भी जो है जांच प्रक्रिया चल रही है। और इसमें ऐसे अभ्यर्थियों की कॉपियों को खंगाली जा रही है जो फेल अभ्यर्थी हैं, उनकी उत्तर पुस्तिकाओं का जांच चल रहा है और जांच टीम के सामने भी अंकों की हेराफेरी होने की पुष्टि हो चुकी है। दोस्तों शासन की ओर से गठित उच्च स्तरीय जांच समिति की दो सदस्य सर्व शिक्षा अभियान के राज्य परियोजना निदेशक वेदपति मिश्रा व बेसिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर सर्वेश कुमार मित्रम बहादुर ने सामने भी जो है अंकों की हेराफेरी सामने उनके सामने प्रस्तुत हुई है, तो इस पर भी जो है जांच चल रही है और जो भी प्रक्रिया इसमें सामने आएगी उस पर पूरी कार्रवाई की जाएगी। तो दोस्तों आज की न्यूज़ अपडेट, उम्मीद करते हैं वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आप हमारे M S S C notes के व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ना चाहते हैं तो आपको इस पर मैसेज करना है eight three eight two nine one two three six two पर। अपना नाम और जिला और आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं इसका ब्यौरा आपको हमें व्हाट्सएप पर बताना होगा। जुड़ने की सुविधा शुल्क केवल फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। आप पेटीएम या फ़ोनपे के माध्यम से पे कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपको स्क्रीनशॉट हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर भेजना है। जैसे ही आपका स्क्रीनशॉट हमारे व्हाट्सएप पर आता है हम आपको अपने ग्रुप में ऐड कर लेंगे और जो आपको संबंधित जितने भी पीडीएफ हैं वो प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो ये थी आज की न्यूज़ अपडेट। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं इस तरह से सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कोई अपडेट मिस ना हो। मिलेंगे एक और अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।